इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ aadhar card के फ्रंट और बैक साइड को कैसे कंबाइन करते हैं। यह मेरा aadhar card है, जिसका फ्रंट और बैक साइड दो अलग अलग इमेज फ़ाइल में है। इसे कंबाइन करने के लिए फ़ोटोशॉप ओपन करते हैं। इसके बाद फ़ाइल पे क्लिक कर ओपन पे क्लिक करते हैं और अपने aadhar card के फ्रंट और बैक साइड को सिलेक्ट करते हैं। ओपन पे क्लिक करते हैं। मैक्सिमाइज पे क्लिक करते हैं। aadhar card के एरिया को क्रॉप करने के लिए क्रॉप टूल पे क्लिक करते हैं और लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए माउस को मूव करते हैं। इमेज को सीधा करने के लिए माउस को कहीं पर भी रखकर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए मूव करते हैं। इंटर। फिर से पूरे एरिया को सिलेक्ट करते हैं और अब यहाँ पर माउस रखकर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए ऊपर की तरफ़ मूव करते हैं। इसी प्रोसेस को यहाँ पर रिपीट करते हैं। इस इमेज को थोड़ा सा रोटेट करते हैं। इंटर। और अब रिस्टोर डाउन पर क्लिक करते हैं। इसे थोड़ा स्लाइड करते हैं। इसे मैक्सिमाइज करते हैं और फिर से पहले वाले प्रोसेस को रिपीट करते हैं। इमेज को क्रॉप करते हैं। इमेज को सीधा करते हैं। इंटर। पूरे एरिया को सिलेक्ट कर इमेज को क्रॉप करते हैं। इंटर। रिस्टोर डाउन पर क्लिक करते हैं। अब आप देख सकते हैं, aadhar card का फ्रंट और बैक साइड पूरी तरह से क्रॉप हो गया है। फ़ाइल पर क्लिक करते हैं। न्यू पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर कोई भी नाम टाइप करते हैं। हम यहाँ टाइप करते हैं aadhar card। यहाँ क्लिक कर ए फोर साइज़ को सिलेक्ट करते हैं। ओके पर क्लिक करते हैं। इसे थोड़ा मूव करते हैं और इस इमेज को इस पेज पर लाने के लिए मूव टूल पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद इमेज पर क्लिक करते हैं। लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए माउस को मूव करते हैं और इस पेज पर लाकर छोड़ देते हैं। अगर आप इस इमेज को छोटा या बड़ा करना चाहते हैं तो इसके लिए एडिट पर क्लिक कर फ्री ट्रांसफॉर्म पर क्लिक करते हैं।
और फिर माउस को इस कॉर्नर पर रखकर शिफ्ट दबाकर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए इमेज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। आप देख सकते हैं, यह बड़ा हो गया है और अब ये छोटा हो गया है। इंटर। इसी तरह से इस इमेज को यहाँ मूव करते हैं। इस इमेज को भी पहले वाले इमेज के साइज़ के बराबर एडजस्ट करते हैं। एडिट पर क्लिक करते हैं। फ्री ट्रांसफॉर्म पर क्लिक करते हैं। शिफ्ट दबाकर लेफ़्ट क्लिक दबाते हुए इमेज के साइज़ को एडजस्ट करते हैं। इंटर। इस इमेज को इस साइड मूव करते हैं। इस इमेज को लेफ़्ट साइड में और लेफ़्ट साइड के इमेज को राइट साइड में लाने के लिए यहाँ लेयर वन पर क्लिक करते हैं। इसके बाद इस इमेज को मूव कर इस साइड छोड़ देते हैं और फिर लेयर टू पे क्लिक कर इस इमेज को मूव कर इस साइड छोड़ देते हैं। हमें यहाँ पर इस इमेज का साइज़ थोड़ा बड़ा दिखाई दे रहा है। इसे फिर से रिसाइज करने के लिए लेयर वन पर क्लिक कर एडिट पर क्लिक करते हैं, फ्री ट्रांसफॉर्म पर क्लिक करते हैं और फिर से छोटा करते हैं। इंटर मैक्सिमाइज पर क्लिक करते हैं। इस फ़ाइल को सेव करने के लिए फ़ाइल पर क्लिक कर सेव पर क्लिक करते हैं। फॉर्मेट पर क्लिक करते हैं। जेपीजी को सिलेक्ट करते हैं। सेव पर क्लिक करते हैं। ओके, यह फ़ाइल सेव हो चुका है। इसे क्लोज करते हैं। इसे ओपन करते हैं। आप देख सकते हैं, aadhar card का फ्रंट और back side एक पेज में हो गया है। इसे क्लोज करते हैं। Thanks for watching. Bye.